पी। वेलकम फ्रेंड्स इन हेल्षवर दोस्तों आज मैं आपसे बहुत ही इंपॉर्टन टेस्क के बारे में बात करूंगा दोस्तों जो बहुत ही जरूरी होता है और बहुत्मन में लिखा जाता है दोस्तों यह टेस्व का नाम होता है हम डिसकुस लगते हैं दोस्तों TLC जो शब्द है वो तीन शब्दों से मिलकर बना हुआ है total, leukocyte और count दोस्तों है total का मतलब होता है complete, leukocyte का मतलब होता है सफेद रक्त कोशिका है यह white blood cells और count का मतलब होता है number total, leukocyte का मतलब होता है कि हमारे शब्द में total white blood cells का नशब्द कोशिका है, जब्द होता है जब भी कोई कोई foreign particle याidor antigen बाहर से आता है तो हमारे शब्द में क्या होता है WBC active हो जाते हैं तता उसका सामना करते हैं तता जो बाहरी foreign antigen particles होता है उसको destroy कर देते हैं बट कफी बार क्या होता है कि जब ये करने में अस्मत हो जाते हैं मतलब डिफेंड करने में रक्षा करने में अस्मत हो जाते हैं तो ये का मतलब होता है कि जो different type of जो पांच different types के leukocyte होते हैं उनका कितना कितना count होता है दोस्तों TLC और डियरेक्टी प्रोपोर्शनल होते हैं अगर TLC का level भड़ता है तो ढियरेक्टी का भी बढ़ेगा और अगर TLC का लेवल घटता है तो DLC का भी बढ़ेगा क्योंकि जो DLC होती है वो TLC का ही पार्ट होता है जैसा मैंने बताया दोस्तों हमारे शरीर में TLC का काम होता है रोगों से लड़ना मतलब जो बहरी फार्ट फॉरन आर्टिकल होते हैं जो हमारे शरीर में रोग परलाते हैं उनसे रक्षा करना बट काफी बार क्या होता है यह फेल हो जाते हैं जिससे क्या होता कि शरीर में बहुत सारी गंभी बीमारिया हो जाती हैं जैसे कि cancer जैसे बीमारी या दूसरे infections बीमारी भी हो जाती हैं तो यह क्यों करवाया जाते हैं TLC दोस्तों यह इसलिए करवा जाते हैं एक general health screening के रूप में तता यह दूसरी condition में भी हो सकता कि अगर आपको बीमार है आपको कोई बीमारी लगी कोई infection है कोई दूसरी बीमारी ह उसके level पता करने के लिए भी यह test करवाया जाते हैं कौन-कौन सी बीमारी में यह दोस्तों बढ़ जाता है जब भी कोई infection होता है हमारे शेरी में कोई सूजन होती है कोई bone marrow disorder है या bone marrow disorder से related जैसे कोई leukemia यह blood cancer है allergy है या शेरी में कोई बहुत एक्सिडेंट ट्रॉमा वगारा condition है यह stress condition है उसमें भी बढ़ जाता है साथ साथ में immunity disorder होता है उस condition में भी यह बढ़ जाता है और lungs के infection के cases में या COPD के cases में भी क्या होता है कि जो TLC या DLC का level जो होता है दोस्तों लेबल की बात करूं तो हमारे शरीव में नॉर्मल TLC का जो लेबल होता है 4000-10000 WBC माइक्रोलीटर होता है दोस्तों और यह क्या करता है कि दोस्तों एज के हिसाब से घटता जाता है मतला भी बर्ट के समय यह जादा होता है बर्ट जैसे जैसे एज बढ़ती है उसकी हिसाब लेबल होता है और यह सका ज development edge में तो Hij करसे जो होता है चाहांis 002 माइक्रोलीटर्स होता है दोस्तों और प्रेंगनेंशी के केस sama बोटेंवेसमें लेबल होता है दोस्तों जादा होता हम कौन कौन से ऑब्सकी होते हैं जैसा मैंने बताया डिप्रैंशाल्यं यह 5 में होते ह इसमें monocyte होता है, isnofil, basophil, lymphocyte और neutrophils जो होते हैं, common होते हैं, अगर मैं इसकी percentage की बात करूँ तो जो percentage में neutrophils का percentage सबसे ज़्यादा होता है, 40-60%, lymphocyte का 20-40%, monocyte का 2-8%, दोस्तों मैं एक बाद हैं बताना चाहूँगा, lymphocyte और monocyte का count जो होता है, infection के cases बढ़ जाता है, और ये cancer के cases बढ़ता है, भी बढ़ता है, दोस्तों, infection के cases में दवाई देने के बाद घड़ जाता है, बट cancer के cases में इसका level लगतार बढ़ता जाता है, साथ में उसके साथ में, isnofil और basophil भी दोस्तों होते हैं, उसके लिए अलग में वीडियो बनाए हैं, जिसके बारे में आ आपको लेना पड़ेगा, साथ में आपको क्या करना है, आपको साथ में डाइट से भी सही लेनी हैं, मतलब आपको अपनी डाइट में, जो saturated foods हैं, मतलब तली चीज़े वो कम लेनी हैं, साथ में, कॉलस्टरोल रिच डाइट होती हैं, जो इसे घी वगरा या दूसरी चीज होनी है, जिससे क्या होगा, कि आपका जो TLC लेवल और DLC लेवल जो होता है, वो मेंटेन रखने में काफी हेल्प में लेगी दोस्तों, तो दोस्तों, अगर आपको यह इंफोमेशन अच्छी लगी हो, तो प्लीज लाइक, शेयर करना ना भूलें, तो तब बिल आइकोन निटिफिकेशन आप तक पहुंच है, विद इस दुस्तों, थांक यू वरी मुच फॉर वोग्षिण हेल्स रेंबो,